इस वीडियो में हम लोग डेट्रमिनेंट्स चेप्टर का एक ही ौपिक डिस्कस करेंगे जो बहुत इंपोर्टन टॉपिक है और जिसका नाम है अट्जाइट आफ़ाइट स्केर मैंत्रिक्स Adjoint matrix का कैसे calculate करते हैं क्या-क्या उसकी properties हैं ये दो teaching point हमारे आज के इस lecture में रहेंगे सबसे पहने बटे मैं आप लोगों के सब बात करता हूँ Adjoint की definition Definition क्या है Adjoint की? वो बात करेंगे फिर Adjoint को calculate कैसे करते हैं और फिर Adjoint की property ये पूरा अपरा topic जो हमारा है आगे आने वाले maximum जितने भी question है इस exercise के और next exercise के सभी में Adjoint की calculation का use किया जाता है questions Adjoint of a matrix If A is any square matrix then matrix then matrix obtain from A from A by replacing its elements with corresponding two factors and then taking transpose and from A from A from A मतलब क्या है प्याइब कि अगर हमारे पास for example आप खिर explain करता हूँ A एक matrix है जिसमें three rows three column है ये देखिए कोई भी matrix है elements जिर्णा कोई भी वैल्यों भूसकिते है small a stands for element then Adjoint of A किसके ब्राबर होता है Adjoint A किसके प्रिक्वल होगा कि जहाँ small a11 की value लिखिया है वहाँ इसके पुफेक्टर value लिखिया है capital a11 a11 का पुफेक्टर होता है capital a11 then capital a12 capital a13 capital a21 a22 a23 a31 a32 a33 and then taking transpose मतना हमने कहाँ कि हर value के जिड़ा को फेक्टर value लिखिया जो को फेक्टर calculate करके आएगे जो हमने last lecture में discussed के थे calculate करने और values को फेक्टर से replace करने के बाद ट्रा ट्रास्पोज लेगा ट्रास्पोज लेने पर इस तरह से बन जाएगा a11 a12 a13 a21 a22 a23 a31 a32 a33 मतलब जो फस्ट रोर है वो फस्ट कॉलम की जगा जाएगी और सेक्ट रो सेक्ट कॉलम की जगा थर्ड रो थर्ड कॉलम की जगा मतलब इसमें कुछ नई चीज नहीं है बटे जो कल के टॉपिक में हमने डिस्कस किया था को फैक्टरस निकालना उसका यूज करेंगी और पिछले चैप्टर में हमने मैट्रिक्स का ट्रांस्पोज लेना सिखा था उसका यूज करेंगी इन दो चीजों का यूज करते हैं हम लोग adjoint calculate कर सकते हैं अब मैं आप लोगों को बताता हूँ calculate कैसे करते है a is equal to 1,2,3,4 to find adjoint of a solution adjoint a को लिखने का जो symbol हम लोग यूज करते हैं a, b, j और साथ में a परते कैस को adjoint of a adjoint of a कैसे calculate होगा जब भी हमें adjoint a calculate करना हो तो जैसे matrix को देखे चार element है अब चार भी cofactors calculate करेंगे solution a11 a11 cofactor of element a11 is equal to a1 capital a11 calculate capital a11 का मतलब ऐसा कटिक्टर जो first row first column को छोड़े और उसको minus one raise to power two से multiply करने के बाद obtain होगा अब कर हमने बहुत bread face के बारे में बात की थी capital a11 calculate करने का क्रीका क्या है इन दोनों का sum करो पहले one per one दोनों का sum two है तो यहाँ plus से शुरुआत होती है अगर इनका sum three आजाए तो minus से शुरुआत हो भी four sum आए plus से शुरुआत हो भी five sum आए तो minus से शुरुआत हो भी six sum आए फिर plus से शुरुआत हो यह मतलब basic चीज़ का होती है दोनों का sum करो अगर दोनों का sum even number आए that is two, four, six, eight and so on plus से शुरुआत करेंगे अगर दोनों का sum odd number आए three, five, seven, कुछ भी तो minus से शुरुआत करेंगे लिखा a11 यह तो मैंने कुटाया plus से शुरुआत की और इसके बाद first row छोड़ दें first row छोड़ दिया और साथ में first column छोड़ दिया बाती जुबर्सका है उसके साथ लिखतेंगे तो what is value of a11 plus score इसी तरह से कुफेक्टर of a12 a12 का कुफेक्टर लिखेंगे कुफेक्टर of a12 capital a12 हो जाएगा और capital a12 का फार्मुला और 1 और 2 का sum करें और नमबर आता है 3 और नमबर होता है तो आप minus से शुरूआ करेंगे छोड़ेंगे इसको first row second column तो क्या बच जाएगा आपका 3 a12 की value आदें कुफेक्टर of a21 is equal to a21 element को small a से लिखते है और कुफेक्टर को हम लोग capital a से लिखते है यह difference है दोलों में कुफेक्टर में और element के a21 फिल टुब 1 का sum और नमबर 3 है 3 और नमबर होता है को minus से शुरूआ करेंगे और अब हम जो second लोग छोड़ेंगे और first column छोड़ेंगे बचे रखे रखे आप लोगे plus 2 then कुफेक्टर of a22 capital a22 2 plus 2 4 4 unapi plus 5 unapi minus 3 unapi minus 2 unapi plus तो यह plus से शुरुआ second लोग छोड़ेंगे second column छोड़ेंगे तो क्या बच जाइड होगे तो therefore adjoint a adjoint a adjoint a को पुड़ा adjoint लिट में की जरूटी है adjoint a a11 capital a11 a11 a12 capital a12 a21 capital a21 a22 capital a2 transpose तो first row को first column की जिए transpose transpose का मत्रिक्स का मत्रिक्स के उपर transpose का symbol लिखा होता है transpose का मत्भ़ है row को column में change करता है first row लिखी थी तो उसको column में change करते है second row को second row यह जो आंसर हमारा है this is called adjoint of a इसको हम लोग adjoint लिए और यह हमारा answer है this matrix में two rows two columns हो उसमें adjoint निकालने में ज्यादा दिक्त नहीं आती अब हम लोग इसी तरह से एक और question discuss करेंगे वोटे जो मैं book में से लिखता हूँ क्योंकि आप लोगा साथ साथ एक question homework का भी बिल जाएगा आप ठीक है अब बुक को देखिए और exercise 4.5 है उसका question number 2 देखिए वोटे यह लिखा है 5 adjoint of the matrix question 2 question 2 है 1 minus 1 2 2 3 5 and then minus 2 0 1 एक एक चीज़ को ध्यान से सुनना और समझना है आप लोगोंने देखे क्या कर लें अगर वो पहले से a,b,c,d किसी के equal नहीं लिखा अगर कोई अगर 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 बाति जो बसका यह हमें तो और इसको expand 3 x 1 3 अगर अगर a,1,2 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 पहले देखो प्लस या माइनस कौन से साइन से शुरुआत पगने है 1,2,3 अगर 3 है तो यहां माइनस पुका देए और नूमर है तो माइनस है अग छोड़ेंगे किसको 1st row, 2nd row 2,5 minus 2,1 और जबिसको expand करेंगे रेक के बाहर minus का साइन है 2 x 1,2 minus, minus 10 minus 12 वाजए गा on 15 a,1,3 1,3 1,3 4, 4 हुने भी हम प्लस, लिखते किसको छोड़ते किसको देखो, अब छोड़ता है फास्ट प्रौ मचेगा ट्टू 3, माइनस को 0 और इसको मौटिप्लाइए प्लस को लिखने के जुरूप नहीं है, और जिरो, माइनस, माइनस 6, और माइनस, माइनस, प्लस 6 तो है, शची महीं यह तीनों एलिमेंट्स तीनों को फेक्टर्स करेंगे अब हम कैल्कुलेट करेंगे ए टू वन तू वन थ्री सम है तो माइनस से शुरुबाद करेंगे छोड़ेंगे सेकंड रोव फास्ट कॉलम माइनस वान तू जीरो वान माइनस को मंटिक्लाइ किया प्लस वान से माइनस वान प्लस वान एकिर एटू प्लस वान second row चोड़ेंगे बिटे second column बचेदा 1, 2, minus 2, 1 1 into 1 minus 4 और 1 plus 4 हो जाएगा 5 A to 3 minus के साइब ज़े फिल शुरुआ और minus के साइब से शुरुआत करके करेंगे क्या अबे second row और third column को छोड़ेंगे यहाँ देखे second row बहाँ पे है second row third column 1 minus 1 minus 2, 0 यह बचेगा और जब इसको calculate करके माइनस साइब आइब आइब 1 into 0, 0 होता है minus, minus 2, minus 1 plus 2 आजएगे और यह calculation करने के तुम बनता है अब A31 A31 इस element का कोफेक्टर निगालना है 3,1 बहुते हैं third row first column का element है उसके corresponding कोफेक्टर होता है capital A31 plus sign जशुरुआत होती plus लिखने की ज़रूट नहीं होती मैस लिए distinction करने चलिए आप लोगे को बताई जा रहा है third row first column चोड़ेंगे minus 1, 2, 3, 5 answer आजएगे minus 5 then minus sign 6 minus 11 a3, 3, 2 minus के sign से शुरुआत होती चोड़ेंगे third row second column 1, 2, 2, 5 बचेगा 5 minus 4 minus 5 प्लस चोड़ेंगे third row third column चोड़ेंगे 1, minus 1 2, 3 3 minus minus 2 plus 2 हो जाएगा प्टिए मैं जाट लिखते भी नहीं हाता है कि बच्चों से उमीड की जाती है पता होता चाहिए अब हमने सब के सब कोफेक्टर्स लिख लिख लिए है अब हम लोग लिखेंगे adjoint A is equal to देखेंगे A11 की वेद्वी जो आई की capital A11, capital A12, capital A13 जो हमने calculate की है वेद्वी लिखनी है 1, 5, 2 minus 11, minus 1, for 5 and then dash रगाजिए dash means transpose लिखेंगे 3, minus 12, 6, 1, 5, 2, minus 11, minus 1, 5 यह आप भूँगा adjoint A11 आप पंसर नोट कर सकती हो question number 2 था जो बुख में लिख रहा है NCRT में तो अच्छे धेंग से आप लोग इसको note करने अब इसके आगे note करने चल्दी इसके आगे हम लोग next question करना start करेंगे but next question करने से पहले properties आप लोगों को बताऊंगा मैं थोड़ी थोड़ी determinants की क्या-क्या properties है adjoint की और adjoint के साथ determinant कैसे attach किया जाता है पहले प्रोपटी अगे a multiplied by adjoint a is equal to adjoint a multiplied by a is equal to determinant a into pi समझे इसको कि अगर आप दोगों के पास a कोई भी square matrix लिखा है आप उसका adjoint calculate करें दोनों को multiply करें चैनल तो a को adjoint a से multiply करें या adjoint a को a से multiply करें दोनों को multiply करें क्या है determinant value into identity matrix where i is identity matrix i किसको represent करता है identity matrix को determinant a किसको represent करता है यह determinant की value को represent करता है इसके उपर based हमारी इससाइज में एक question है बटे third question जिसकी हमने verification करनी है third question में दो ही पार्ट है वो इसी फार्ट लूने की verification है और यह उपर वाला result हमें verify इसमें हमें a तो given होता है हमें दो चीज़े calculate करनी होता है एक तो adjoint a की value और determinant a की value सबसे पहले आप लोग determinant a calculate करने किसी भी scale matrix की determinant value calculate करने का क्या तरिक होता है जो scale matrix आपके सामने लिखा है उसको आप determinant की form में लिखने है two, three, minus four, minus six और इसकी value निकाले है two into minus six minus twelve minus sign minus four into three three यह भी minus five answer आजेगा चीज़ो यह determinant आप अब adjoint a निकालने का adjoint a निकालने के लिए a one one से start करें कोटे one one two है plus से start होना first row first column खोड़े लिए minus six आज़े plus minus minus seven ज़ेगा a one two minus से शुरुआत होगी first row second column चोड़ेगे minus four value लिखिए minus seven निकालने के लिए plus four होगा a two one minus से शुरुआत होगी second row first column चोड़ेगे और साथ में three attach करें a two two plus से शुरुआ होगी second row second column सोड़ेगे प्रुआत है तो देर्पोर adjoint a minus six four minus three two and then इसका transpose तो जब तक transpose नहीं लेगे तब तक adjoint नहीं बनेगा तो क्या होगेगा minus six four first row first column बन गया और second row second column नहीं ट्रांसर यह बिटें हमारे पास adjoint a के वेल गवाए अब आप लोग में सिर्फ एक पार्ट करोंगा a into adjoint है similarly आप लोग adjoint a into a calculate कर सकते हो और फिर right hand side करोंगा तो इसको ऐसे लिखे हो यह first part है यह second है और यह third तो कि इसमें left hand side right hand side नहीं लिख पाएगे हमें तीनों पार्ट को calculate करना है और equal prove करना है first part a multiplied by adjoint a a into adjoint a एक value लिखको पूटे कितनी है question we give a thing two to three minus two to minus six और adjoint a value है लिखे है minus six minus three four two पहली entry को column की पहली entry से दूसरी entry को column की दूसरी entry से अब next first row को ही second column से multiplied by two into minus three minus six three into two plus six second row to first column से minus four into minus six plus twenty four minus six into four minus twenty four second row to second column से minus four into minus three plus twelve minus six into two minus two कितना अंसर आया zero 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 यह हमारी first part की value है singularly singularly means इसी प्रकार आप लोग second part को calculate करोगे adjoint a into a और वो भी आप लोगों के पास 0000 आएगा सेम प्रोग्राम है आगे पीछे तरके a adjoint a a और a को लिखना है third part का है हमने third part में हमने calculate करना determinant a into i what is value of determinant a हमने calculate की थी 0 वे दिवाज़ दे determinant a और i इसमे तू रोज तू बॉलो माला matrix को में डिसकस किया तो यह होता है बंग जिरो जिरो बंग और जब जिरो बंगर सभी से multiply होता है matrix में तो यह जिरो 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 अब आप लोग देखिए first part की value 0000 second part की value 0000 third part की value 0000 therefore first part is equal to second part is equal to third part that is a into urgent a is equal to urgent a into a is equal to definite a into y और hence verify यह हमारी पहली property थी जिसको मैंने verify करके आप लोगों को दिखाया तो यह question में था वरी किसम का question तो इसलिए बात दी दूसरी property प्रोपर्टी के प्रडेश्ट इस प्रोपर्टी के प्रडेश्ट कभी-कभी एक चोटा सारा question आ जाता है मैं आप लोगों को बता रहता हूं कभी teacher के बूज ले a into urgent a is equal to fifteen, zero, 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 fifteen, zero, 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 fifteen what is value of determinant a? a into urgent a a into urgent a किसके बात रहता है प्रोपर? इसकी जड़ेश्ट determinant a into i we know is equal to 15, zero, zero पुरा टाइम बिचाने की पोसीज करना हूं तो इस सब में से 15, one, zero, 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 one, zero, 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 one equal to determinant a into i यह यह आई पैरिटी मै्त्रिक्स है यह इडेंटिक एक को होगा और determinant a is equal होगा 15 है जो बहाँ लिखते है मै्त्रिक्स है वो determinant a की वैल्यूट determinant a is equal to कितना होगा 15 यह हमारा यही से देखने से परहा चल रहा है यह जो डाईयों की एंट्रिस होती है यह determinant a की वैल्यूट और ही रिपर्जेंट करती है दूसरी पर्फटी है जाईय। अज़्ण a determinant is equal to determinant a raise to power n minus 1 where n is order of matrix मत्ला माल वहाँ determinant a की वैल्यट चालिट कर जाव्यूट और adjoint A calculate करके उसमें भी determinant की value calculate कर ली, तो जो adjoint A की determinant value होती है, वो A की determinant value भी N minus 1 power के प्राफर होती है, इसे एर लिटिल क्वेस्टिन सेटिन प्राफर इसे, आप लोगों में पास निक्काओ, अग्जाम्पल रेखिये, determinant of A is 5, order of A is 3, what is value of adjoint A, adjoint A determinant की value बताते हैं, अब देखो, adjoint A का determinant इसका फादूला है हमारे पास, यह आपने तोने याद रखना है, adjoint A determinant, is equal to, determinant of A raised to power n minus, जो जो value आपको इसमेर पता है, दो values पता है, प्री दोनों की value लिखतो हो, अपने आप third value calculate बता है, adjoint A हमें लिका रहने तो, determinant A की value बता है कितनी है बचो, 5, आब अब अब एन कितना है, एन को बोचते है, order of matrix, 3 minus 1, 5, 2, 5 series, 25, इस तरह से आप लोग, adjoint A की value दाख सकते हैं, adjoint A की definite, sorry, दो प्रफट यह हैं, सिर्प लिखवाऊगा है, जब कोई बीच में question आएगा, तो उसे एक प्रलेक्टिक question रिडिसकस करेंगे, adjoint of A into B, इसकी प्रफटों अडिजर्ट और B into अडिजर्ट और A, मतलब, अगर A और B दो मेंट्रेक्स प्रोड़क्ट में लिखे हैं, और हम उनका अडिजर्ट कैल्कुलेट करना चाहें, बतलब A, B के प्रोड़क्ट के बाहर अडिजर्ट लिखा है, तो हम क्या लिख सकते हैं, इसको अडिजर्ट B into अडिजर्ट A, मतलब, यहां हमने A, B के प्रोड़क्ट का अडिजर्ट कैल्कुलेट किया, और यहां अलग-अलग B का अडिजर्ट अलग कैल्कुलेट किया, और उनको रिवर्स डारेक्सिं में मॉल्टिप्लाई किया, और अगर इसको मैं बज़र्ट इप्रोड़क्ट के बाहर अडिजर्ट के लिख है, अंदर प्रोड़क्ट लिख है A, B का तो यह एक अडिजर्ट टॉनों के साथ अलग-अलग हो जाएगा, बट और उनको रिवर्स हो जाएगा, अडिजर्ट A, B किसके बराबर होगा, अडिजर्ट B, अडिजर्ट A, चौति प्रोड़क्टी प्रोड़क्टी, अडिजर्ट ओफ ए, इस ट्रांस्पोज, इस एकवल टू अडिजर्ट A ट्रांस्पोज, मतलब अगर अडिजर्ट A का ट्रांस्पोज लें, तो वो A का ट्रांस्पोज लेकर बाद में अडिजर्ट ले लें, सेम रिजर्ट आज़ता है, तो आप लोगों ने के प्रोप्टी इम्पोर्टेंट अगाओ, इसके उपर one match, two match question आ सकता है, इसके भी आ सकता है, इनकी verification आएगी तो भी आप लोगों को आएगी, या कहीं question के बीच में आप लोगों को use करना पड़ सकता है, और चीब भी निख सकते हो, Adjoint of a symmetric matrix is symmetric, symmetric, ये बाज प्रोप्टी इन प्रोप्टी के बेसिस पे आप exercise ये, first question, second, third, fourth and then construct ये बाज़े 17th question, ये question 5 question कर सकते हो, तो आप लोगों का homework क्या होगा, question 1, question 2, question 3, question 4 and then question 70, आज के lecture में हम बड़े इतना ही discuss करेंगे, क्योंकि आज मैंने Adjoint a को discuss करना था, जो अगला हमारा lecture होगा, उसमें फिर हमने दबारा Adjoint a की further advance study करना है, तो इसलिए एक बार जब इसको कर लोगे, आगे करना आप लोगों के लिए बहुत easy हो जाएगा, और मेरेको उमीद है आप लोग अच्छी तरह से घर बैठे वे इन questions को देख रहे होगे, वीडियो को देखते होगे, questions करते होगे, और आज से आप लोग उसको दुबारा फिर मैं एक आप लोगो request करूँगा बचो, कि जो भी आप लोग home work करते हो, उसको मेरे WhatsApp पर डाल देखरो, ताकि मेरेको भी पता चलता रहे कि आप लोग ने क्या किया क्या नहीं किया, थैंक्यू होजाएगे